आज के टेस्ट सीरीज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइनर था? चार ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से किसके द्वारा जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, उसका डिजाइन किया हुआ है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि पहला कोडापल्ली सीतारमैया, दूसरा दिया हुआ है पिंगली वेंकैया, तीसरा दिया हुआ है पिंगली परशुरमैया और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है चलापति राव। इसमें से एक ऑप्शन सही है। अगर आप आंसर का सही आंसर जानते हैं तो एक नंबर लिखकर आंसर कमेंट करेंगे ए बी सी डी, या आप आंसर गैस कर ले और हम जो आंसर बताते हैं उसमें आप मैच करेंगे। चलते हैं, इसका सही आंसर हम आपको बताते हैं। इसका सही आंसर है B option Pingali Venkayya, B option इसका सही आंसर है। यह देख सकते हैं, ये भारत का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, जो कि तीन कलर का है, केसरिया, सफ़ेद, हरा। यहाँ पर बताया गया है कि इसका डिजाइन पिंगली वेंकैया द्वारा किया गया है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई 1974 को अपनाया गया है। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, अर्थात इस प्रकार का ये जो लंबाई है इसका अनुपात तीन है इसका, और इस प्रकार जो चौड़ाई है इसका अनुपात दो है। तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो रखा गया है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है कि प्राचीन बौद्ध ग्रंथ निम्न में से किस भाषा में लिखे गए थे? जो बौद्ध ग्रंथ है वो कौन सा भाषा में लिखा गया है, ये पूछा हुआ है। जैसे कि पहला ऑप्शन जो है पाली, अपभ्रंश, संस्कृत, प्राकृत। तो इसका सही आंसर है, दूसरे ऑप्शन का सही आंसर है ए, पहला, पाली भाषा में लिखा गया था। यहाँ पर थोड़ा सा व्याख्या भी दिया हुआ है कि पाली भाषा में लिखा गया था, जो बौद्ध साहित्य में प्रमुख होता है, बौद्ध धर्म के प्रवर्तक भगवान बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। इसके बाद तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यह प्रश्न है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? हमने ओवरऑल रेंडमली छाटा हुआ है प्रश्न, जो कि प्रीवियस ईयर में विभिन्न एग्जामों में पूछे गए प्रश्न हैं, और ऐसा नहीं है कि सेम यही प्रश्न इस एग्जाम में आ जाए, लेकिन आयोग से जुड़े, इसके अलावा संस्था से जुड़े एक प्रश्न पूछे ही जाते हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना जो है कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया था। यहाँ पर देखते हैं एक बार आंसर को, उन्नीस सौ तिरानवे है सही आंसर, हमने गलत बता दिया था। उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे बनाया गया था। इसका, इस आयोग का काम होता है कि किसी जाति को पिछड़े वर्ग की सूची में शामिल करना या उसे बाहर करना, इसकी सलाह वह ये आयोग जो है केंद्र सरकार को देता है। और एक सौ दोवां संविधान संशोधन के तहत 2018 में इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया है।
अगला प्रश्न आ चुका है कि चौथा प्रश्न कि बोडो भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? बोडो जो भाषा है, ये जो ये संवैधानिक भाषा है, संवैधानिक जो सूची है भाषा की उसमें शामिल है और ये असम का राज्य का मुख्य भाषा है। तो ए ऑप्शन चौथे का सही आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? असम का। यहाँ पर देख सकते हैं बोडो भाषा भारतीय राज्य असम का आधिकारिक भाषा है। भारत के विशेष संवैधानिक दर्जा प्राप्त 22 अनुसूची भाषा में से एक है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है? लोकतांत्रिक देश, सॉरी लोकतंत्र देश है, तो इसका आंसर है भारत। ये भारत इसका सही आंसर है। और यहाँ पर देखेंगे तो भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश माना जाता है। भारत का संविधान सबसे लंबा, सबसे बड़ा लिखित संविधान है, सबसे ज़्यादा अनुच्छेद है भारत के संविधान में। और यहाँ पर हम एक मैप भी रखे हैं, लेकिन ये देख सकते हैं ये है भारत। चलते हैं अगले प्रश्न पर। भारत के उत्तर में स्थित है। भारत के उत्तर में क्या स्थित है? यहाँ पर रेखा का नाम दिया हुआ है, जैसे कि प्रधान मध्य रेखा, मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा। तो इनमें से सही आंसर हम आपको बता देते हैं। भारत के उत्तर में इस प्रकार हम भारत का नक्शा यहाँ पर बनाएंगे, इस प्रकार बनाते हैं नक्शा। तो इस प्रकार है उत्तर में, यहाँ पर है क्या है, ठीक है, भूमध्य रेखा। यहाँ पर बताया भारत भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। सॉरी, यहाँ पर बताया गया है कि भारत खाली स्थान के ऊपर स्थित है। भारत खाली स्थान के ऊपर स्थित है तो भारत भूमध्य रेखा के ऊपर स्थित है। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है जीरो अक्षांश रेखा, जिसे भूमध्य रेखा कहते हैं। भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित अक्षांशों को उत्तरी अक्षांश और दक्षिण में स्थित रेखाओं को दक्षिण अक्षांश कहा जाता है। इस प्रकार एक मैप देखेंगे तो यह है भूमध्य रेखा। इसके उत्तर में जो है वो क्या है, कर्क रेखा है और दक्षिण में है वो मकर रेखा है। ठीक है, इस प्रकार ये विभाजित हुआ हुआ है। और भारत ये कर्क रेखा में यहाँ पर है, कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है और यहाँ पर है कर्क रेखा, तो ये भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है भारत। इस प्रकार से प्रश्न बना हुआ था। कुछ प्रश्न को बहुत ज़्यादा घुमा दिया गया है, तो इसी प्रकार से प्रश्न आ सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा काउंसिल के स्थायी सदस्यों की संख्या है। यूएनओ में स्थायी सदस्यों की संख्या कितना है यह पूछा हुआ है।
तो स्थायी सदस्यों की संख्या अगर आप जानते हैं तो सात नंबर का क्या सही आंसर होगा वो संयुक्त राष्ट्र काउंसिल में यूएनओ में स्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है, जबकि सुरक्षा परिषद में टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें पाँच स्थायी और दस अस्थायी सदस्य होते हैं, जिसका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। स्थायी सदस्य में United State of America, Britain, रूस, फ्रांस और ये चीन पाँच देश शामिल हैं। भारत जो है स्थायी सदस्य में शामिल नहीं है। आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि पाक जल संधि भारत को किस देश से अलग करती है? इससे तो पता चले कि भारत और किस देश से जुड़ा हुआ है ये पाक जल संधि। तो नाम तो पाक जल संधि है, तो ये पाकिस्तान आप समझ रहे होंगे, लेकिन इसका पाकिस्तान नहीं है, श्रीलंका है। भारत और श्रीलंका को अलग करती है पाक जल संधि। यहाँ पर देख सकते हैं ये श्रीलंका है और श्रीलंका में ही बना हुआ है पाल का स्ट्रेट जल निकाय, और ये भारत और श्रीलंका को अलग करती है। यह भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के मध्य स्थित है। बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। ये जो पाक जल संधि है बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जोड़ता है। इसके बाद है उत्तर और दक्षिण भारत को कौन सा पर्वत श्रेणी पृथक करती है? उत्तर भारत, अगर भारत का मैप बनाए इस प्रकार, तो उत्तर और दक्षिण, ये उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, इसको कौन अलग करती है, कौन सा पर्वत है? तो यहाँ पर जो हम लाइन खींचे हुए हैं यहाँ पर है विंध्याचल पर्वत। हिमालय तो ऊपर में है, पश्चिमी घाट आपका इधर हो जाता है, ये पश्चिमी घाट, और विंध्याचल पर्वत यहाँ पर है, उसके नीचे सतपुड़ा पर्वत। तो ये उत्तर और दक्षिण को ये अलग करती है विंध्याचल पर्वत। यहाँ पर देखेंगे तो इसी प्रकार के ये दिया हुआ है, सही आंसर सी ऑप्शन होगा उसका। दसवां प्रश्न है कि भारत ने अपने इस पड़ोसी देश के साथ पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। क्या समझौता? पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। किन दो देशों के मध्य ये समझौता हुआ है? तो दूसरे प्रश्न का सही आंसर आपने गैस कर लिया है। अगर सही आंसर जानते हैं तो आप कमेंट करेंगे। इसका सही आंसर है बी ऑप्शन, चीन। यहाँ पर देख सकते हैं भारत और चीन के मध्य हुआ था उन्नीस सौ चौवन में, और पांच सिद्धांतों पर ये आधारित था, इसलिए पंचशील समझौता नाम दिया गया था। यहाँ पर बताया गया कि भीमराव अंबेडकर स्वतंत्र भारत के पहले खाली स्थान मंत्री थे। कौन से मंत्री थे? कानून मंत्री, वित्त मंत्री, श्रम मंत्री और रक्षा मंत्री। इनमें से कौन सा विभाग दिया गया था भीमराव अंबेडकर को? तो इसका सही आंसर है सी ऑप्शन, कानून मंत्री। यहाँ पर देख सकते हैं आ चुका है कि भीमराव अंबेडकर स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री थे, जबकि पहले रक्षा मंत्री बलदेव सिंह और पहले श्रम मंत्री थे जगजीवन राम। तो ये तीनों को यहाँ पर एक साथ हमने ला दिए हैं जो ऑप्शन में दिया हुआ था।
उसके बाद आ चुका है कि इसरो की स्थापना कब हुई थी। इसरो की स्थापना कब हुआ था, ये प्रश्न आया हुआ है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसरो का पूरा नाम यहाँ पर थोड़ा सा विस्तृत भी देखते हैं क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अंतरिक्ष विज्ञान के अनुसंधान के लिए उन्नीस सौ पैंसठ में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की स्थापना किया गया था, जिसे पुनर्गठित करके उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अर्थात इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन नाम दिया गया, जिसे शॉर्टकट में हम इसरो कहते हैं। तो हिंदी में नाम हो गया भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इंग्लिश में हो गया इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसके वर्तमान जो अध्यक्ष हैं उसको आप कमेंट करेंगे। ये आपके करेंट अफेयर के रिवीजन का टॉपिक है, आप कमेंट जरूर करें। अगर आप यह वीडियो देखे हैं तो आप इसका अध्यक्ष वर्तमान में कौन है इसको आप एक बार ज़रूर कमेंट करेंगे। तेरहवां प्रश्न आ चुका है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वर्षा होती है। भारत उनमें उनतीस राज्य है, उनतीस राज्य में कहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, किस राज्य में वो पूछा हुआ है। तो इसका सही आंसर है तेरहवें प्रश्न का ए ऑप्शन मेघालय। मेघालय में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, यहाँ पर देख सकते हैं मेघालय में होती है। भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त वाले क्षेत्रों में पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट, पूर्वी हिमालय, मेघालय, ये तीन शामिल है। ठीक है, पश्चिमी घाट, पूर्वी हिमालय और मेघालय, ये तीनों शामिल हैं। इन क्षेत्रों में 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी, मासीराम जैसे सर्वाधिक वर्षा वाले स्थान भी मेघालय राज्य में ही स्थित है। तो मेघालय इसका सही आंसर लिया गया है। अगर इस प्रकार के मैप में अगर आप देखेंगे तो इस पर इस तरफ जो है मैप यहाँ पर हम नहीं ला पाए हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि किसने गोरिल्ला युद्ध के तरीकों की शुरुआत की थी? किसके द्वारा गोरिल्ला युद्ध के तरीके की शुरुआत किया गया था? तो इसकी शुरुआत किसके द्वारा किया गया था? शिवाजी द्वारा। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, पंद्रहवां प्रश्न की गेटवे ऑफ इंडिया खाली स्थान द्वारा बनाया गया था। ठीक है, किसके द्वारा बनाया गया था गेटवे ऑफ इंडिया? और गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? ये इंडिया गेट नहीं है, ध्यान रखेंगे। इंडिया गेट कहाँ है? दिल्ली में है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? मुंबई में है। तो गेटवे ऑफ इंडिया को किसके द्वारा बनाया गया? तो जॉर्ज विटेट, यहाँ पर सही आंसर है जॉर्ज विटेट। ये देख सकते हैं, इसके बाद संबंध में हमने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी लाए हैं कि इंडो सरसेनिक शैली में निर्मित गेटवे ऑफ इंडिया जो है मुंबई में है। इसके निर्माण के पीछे का मुख्य उद्देश्य था कि किंग जॉर्ज पंचम एवं किंग मेरी, क्वीन मेरी के मुंबई आगमन के अवसर पर बनाया गया था। यहाँ पर देखिए यात्रा के दौरान बनाया गया था। और मार्च 1911 में बॉम्बे के गवर्नर सर जॉर्ज सीडेन डेम क्लर्क ने स्मारक की नींव रखी थी। इसके वास्तुकार थे जॉर्ज विटेन, जो कि 1924 में बनकर तैयार हुआ था। तो ये हमने देखे पंद्रह प्रश्न और इतना ही रखते हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए। इसमें हमने पंद्रह प्रश्न बनाए, लेकिन इसमें हमने हर हर क्वेश्चन में दो से तीन एक्स्ट्रा बताए, तो ये प्रश्नों की संख्या बढ़ जाती है। आपका टेस्ट कितना अच्छा गया और हमारे पढ़ाने का तरीका आपको कैसा लगा, एक बार आप अपना फीडबैक जरूर दें। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब के लिए कोई शुल्क देना नहीं रहता है, ये बिल्कुल निःशुल्क रहते हैं। आपको लाल रंग लाल रंग का जो सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है उसको आप प्रेस करेंगे तो आप सब्सक्राइब हो जाएगा।